बताएँ, भौतिक गुण, उष्मीय और विद्युतीय गुण। धातुओं में ऊष्मा का संरचण होता है। इसका अर्थ है कि ऊष्मा उनमें प्रवाहित हो सकती है। इस गुण को ऊष्मा की सुचालकता कहते हैं। धातुओं में विद्युत के संरचण का गुण भी पाया जाता है। इसका अर्थ है कि इनमें से विद्युत धारा प्रवाहित हो सकती। इस गुण का विद्युत की सुचालकता कहते हैं। विद्युत की सुचालकता और ऊष्मा की सुचालकता के बीच एक संबंध है। वे धातुएँ जो विद्युत की अच्छी सुचालक होती हैं, वे ऊष्मा की भी अच्छी सुचालक होती है। हालाँकि तापमान बढ़ाने से ऊष्मा की सुचालकता बढ़ती है, लेकिन तापमान कम करने से विद्युत की सुचालकता कम होती है।